Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएँगे सूजी की इडली और वो भी बिना मेकर के बनाएँगे हम तवे पे। एकदम नरम और सॉफ्ट है ये। तो चलिए देखिए इसको कैसे बनाते हैं। एक कप सूजी डाल लेंगे हम मिक्सी जार में और इसको बारीक पीस लेंगे। बाउल में निकाल लेते हैं और थोड़ा दही डाल के हम इसको मिला लेंगे। नमक डाल लेंगे थोड़ा सा। अच्छे से मिला लेंगे इसको। थोड़ा सा और दही डाल लेंगे हम और इसको मिला लेंगे। ढक के रख देंगे इसको पंद्रह मिनट के लिए। मसाला तैयार कर लेते हैं हम अपना। पैन में एक चम्मच घी डाल लेंगे और उसके अंदर राई डाल देंगे हम। राई तड़कने लगे तो हम इसके अंदर कड़ी पत्ता डाल लेंगे। हरी मिर्च डाल लेंगे कटी हुई दो तीन। प्याज डाल लेंगे एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ और इसको मिक्स करेंगे। धनिया डाल लेंगे, हरा धनिया। एक चम्मच हम चने की दाल डाल लेंगे। मिला लेंगे अच्छे से। हल्दी पाउडर डाल लेंगे। लाल मिर्च पाउडर। नमक डाल लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मिक्स करेंगे इसको। आलू डाल देंगे हम अपने उबले हुए और अच्छे से मिला लेंगे इसको। थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे। बैटर को चेक कर लेते हैं पंद्रह मिनट के बाद। एक सॉफ्ट बैटर तैयार कर लेंगे हम अपना। तवा गरम करेंगे। इस पर हमने कुछ नहीं लगाना, बस ऐसे ही हम अपना बैटर डाल देंगे। इडली की शेप देंगे इस पर।
चार इडली तैयार करेंगे हम। और इसके ऊपर हम मसाला रख देंगे हल्के हाथों से। ऊपर से भी हम अपना बैटर डाल देंगे, अच्छे से फिल कर देंगे इसको और ढक देंगे हम इसको दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद हम इसको पलटेंगे और दोबारा से फिर हम दस मिनट के लिए इसको पकाएंगे ढक के। चेक कर लेते हैं दस मिनट के बाद। एकदम तैयार है हमारी इडली, सॉफ्ट बनी है बिल्कुल। काट लेते हैं, कर लेते हैं सर्व। एकदम स्पंजी इडली बनी है हमारी मसाले वाली। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। Thank you.